करीब सुबह साथ बने से लग जाएगा साल का पहला सूर्य ग्रहन भारत में जो असर है नहीं नज़र आने वाला पुलिस कस्टिडी में अतीक की हत्या के आरोपी सनी से हुई पूच्टाच सनी ने कहा दिली के जीतेंद्र गोगी गिरों के संपर्क से मिले थे हत्यार आरोपी सनी ने पूच्टाच में बताया कि 14 एप्रिल को कोट में माफिया ब्रदर्स की हत्या करने का प्लान था लेकिन काम्याब ये प्लान हो ना सका 15 अपरेल को तीनों आरोपियों ने की थी अस्पिताल की रिकी आरोपियों ने दो मूबाइल फोन खरी दे लेकिन सिम कार्ट के लिए फ़र्जी आईडी नहीं मिले आरोपी सनी ने बताया कि पुलिस पर फारिंग प्लान का हिस्सा नहीं था मरने का एरादा नहीं था इस ते किया सरेंडर अतीग अहमद ने मौच से पहले पुलिस पुछटाश पे किया था बड़ा खुलासा अतीग नी बताया गुड़ू मुस्तिम ने असद को गाड़ी से उतर कर खुद गोली चलाने के लिए की था पुलिस पूच्टाच में अतीक ने गुबूल किया था उमेश पाल की हत्या का गुनहा अतीक के प्लान के मताबिक हत्या के दौरान असद कोकार में ही बैठे रहने को कहा था सूत्रों के मताबिक कौशांबी के कचार इलाखे में शायस्ता और साबिर के चिपे होने की जानकारी ड्रोन कैमरों से निग्रानी कर रही पुलिस कौशांबी के पराना गाँ में शायस्ता परवीन के तराश में चला सर्च ऑपरेशन दो घंटे ते चला सर्च ऑपरेशन असद का आडियो वारल होने की बाद स्टीफ को बड़ी कारवाई करने पड़ी। स्टीफ में माफिया अतीक के करीबी विल्डर मुहमद मुस्लिम को हिरा सकती लिए। असद कालिया को गिरफतार किया सूत्रों के मताबिक शायस्ता के दाहिना हाथ माना जाता है असद कालिया स्टीफ की जाँच में बड़ा कुलासा और मेश पाल की हत्या से पहले शूटर्स की मीटिंग में मौजूद थी शौइस्ता परवी साबन मती जेल में बैटकर अतीक एमर्शूट उसको दीता था निर्देश अश्रफ भी बरेली जेल से बैटक में होता था शामेश पाल की हत्या से पहले शौइस्ता ने शूटर्स को दिया था आदेश का अमेश को मार कर अतीक गैंक की कोई इज़त वापस लानी है माफिय बरेल्स की हत्या को लेकर मौलाना तौकी रजा ने लिया धरने का फैस्दा पुलिस दे कोरुना का हवाला दिया और घर पर ही रजा को नजर बंद गिया तौकी रजाने सीम योगी समीत अधिकारियों को 120 स्बीक के तहट मुझरिम बनाया जाने की मांगी रजाने सीम योगी के स्तीफे ही भी मांगी चीन को पीछे चोड़ कर भारत बना दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क भारत की आबादी 142 करोड के पार यूएन रिपोर्ट में पुश्टी रक्षा मंत्री रादना सिंग ने सीना कमांडर्स को साबधान किया का कि चीन के अतिक्रमण से बरसकता है तरा निग्रानी बहुत सरूरी 2024 स्टुनाफ को लेकर सीम अम्ति बैनर जी ने बीचेपी को किया चालेंच कहा सम्विधान पर बुल्डोजर नहीं चला जा सकता 200 सीट्स का आकड़ा पार नहीं कर पाएगी बीचेपी मुंबई के बाद अब आज दिल्ली में खुलेगा आपल का रीटेल स्टोर साकेट के सिलेक्सिटी वोक मौन बेस का उधगाटन होगा मति पदेश में आवएद मदार्सों का रिव्यू करेंगे सीम शिवराज कहा का चत्ता और अथिवाद बरदाश्ट नहीं क्रिया जाएगा अमेरिका के मिसिस इपी में बवंडर का कहिर पिछले एक महीने में तूफान से 23 लोगों की मौत से कड़ों लोग बेखर हुए रोबर्ट डॉक की मदद से किया जा रहा है रेस्क्यू आपरेशन गाड़ी में फसे लोगों की तलाश जारी